अपने दो दिवसीय काशी प्रवास के दूसरे दिन प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी सीर गोवर्धन स्थित संत रविदास जी की प्रतिमा का अनावरण करने के बाद करखियांव पहुंचे, जहां उन्होंने ग्रीन फ्लिंट प्रोजेक्ट पर आधारित बनास अमूल डेयरी प्लांट का उद्घाटन किया। सबसे पहले पीएम मोदी ने दीप प्रज्वलित किया और उन्होंने इसके बाद संपूर्ण प्लांट का अवलोकन किया, लैब का भ्रमण किया और अमूल प्लांट की खूब सराहना की। इसे देखकर प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी बेहद खुश नजर आए। उन्होंने अमूल प्लांट से जुड़ी एक एक बारीकियों को करीब से जाना। इस दौरान उनके साथ मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ भी मौजूद रहे। बता दें कि ये बनास अमूल डेयरी प्लांट 475 करोड़ की लागत से 30 एकड़ में बनाया गया है। इस प्लांट में सभी अत्याधुनिक सुविधाएं उपलब्ध हैं। इससे उच्चतम गुणवत्ता के उत्पाद बनाए जा सकेंगे और यह ग्रीन फ्लिंट प्रोजेक्ट पर आधारित है। साथ ही साथ बताते चले कि बनास काशी संकुल का यह प्लांट उत्तर प्रदेश के वाराणसी, जौनपुर, गाजीपुर, चंदौली, भदोही जैसे जिलों के लगभग 1000 दुग्ध मंडियों का गठन किया गया है। इससे स्थानीय पशुपालकों को दूध का सही दाम और उनके उत्पादों को एक नया रोजगार भी मिलेगा। इसके चलते 25 लाख परिवार के लोगों को फील्ड में कार्य भी मिलेगा। इस प्लांट के चलते प्रतिदिन 5 लाख दूध प्रोसेसिंग भी होगी।